हिंदी मुवी मानिया चैनल में आपका स्वागत है आज हम 2012 में रिलीज स्पाइडर मैन फ्रेंचाइजे की एक रीबूट मुवी के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है दे अमेजिंग स्पाइडर मैन इस मुवी के स्टार कास्ट बिल्कुल नहीं है और ये किसी और alternate universe की कहानी सुनाती है मुवी की शुरुवात में हम पीटर को देखते हैं जो कि अपने पेरेंच के साथ पीकाबू खेल रहा होता है लेकिन तब ही वो एक आवाज सुनता है वो जब अपने डाड की इस study में जाता है तब तक उसके डाड भी वहाँ आ जाते हैं और उसे समझाते हैं यहाँ चोरी की कोशिश हुई है तब वो सबसे पहले अपने एक important file को चिक करते हैं जो कि अभी भी उनके पास ही था फिर उसके mom और डाड उसे लेकर आंट मे के घर जाते हैं और उसे वहाँ safely छोड़ कर वहाँ से कहीं और चले जाते हैं कुछ दिनों बात पीटर को पता चलता है कि उसके mom और डाड मारे जा चुके हैं अब movie कुछ साल आगे shift होती है जहाँ पीटर कॉलेज में पढ़ता है वो पढ़ाई में काफी intelligent है परसीदिय सभाव के कारण कॉलेज के दूसरे बच्चे उसे bully करते हैं एक दिन Flash नाम का एक लड़का पीटर को bully कर रहा था तब Gwen Stacy नाम की एक लड़की वहाँ आती है और उसे बचाती है पीटर Gwen को हमेशा से पसंद किया करता है और वो उसका crush थी इधर एक दिन घर पर जब पीटर अंकल Ben के साथ बेस्मेंट की सफाई कर रहा था तब उसे अपने डाइड का एक brief kiss मिलता है जिसके अंदर उसके डाइड के काफी important documents भी थे फाइल देखकर पीटर को उसके डाइड के ही एक friend के बारे में पता चलता है जिसका नाम था Dr. Cult Corner और वो दोनों genetic modification के project पर एक साथ और सकॉर्प company में ही काम करते थे एक दिन जब कुछ students की और सकॉर्प में trip थी तो पीटर वहां किसी और student का नाम लेकर अंदर घुश जाता है यहाँ वो Gwen को देखता है जो कि Dr. Cult की ही assistant भी है पीटर वहां ताक जाक करते हुए एक रूम में पहुँच जाता है जहाँ बायो जेनेटिक से स्पाइडर्स वेब बनाये जा रहे थे पीटर गलती से वेब को टच कर देता है जिससे बहुत सारे स्पाइडर्स उस पर गिरने लग जाते हैं पीटर ऐसे तो सभी इस्पाइडर्स को अपने उपर से हटा देता है पर एक इस्पाइडर उसके गल्ले में फसा रह जाता है और उसे काट लेता है जब पीटर ट्रेन से घर वापस जा रहा था तो उसे उसकी तब्यत ठीक नहीं लगती और वो सो जाता है पर जब वो उठता है तो ट्रेन के कुछ लोग उससे परिशान करने लग जाते हैं उन लोगों से बचते वक्त पीटर को एसास होता है कि उसके अंदर अब स्पाइडर मैन की पावर्स आ गई है जैसे वो ट्रेन की रॉट से चिपक गया था उसकी सिक्स्थ सेंस काफी तेज हो गई थी स्पीड बढ़ गई थी और सूपर स्ट्रिंथ भी वो सबको बहुत जल्दी ही धूल चटा देता है घर वापसा कर वो अपने डाइड की फाइल देखने लगता है कि वो किस चीज पर काम कर रहे थे फिर वो डॉक्टर कल्ट के पास जाता है डॉक्टर कल्ट उससे पहले से पहचानते थे सो वो उसे अंदर बुलाते हैं डॉक्टर कल्ट ने एक एक्सिडेंट में अपना एक हाथ खो दिया है पीटर यहां डॉक्टर कल्ट को बताता है कि वो उनके friend Richard Parker का ही बेटा है डॉक्टर कल्ट यहां Peter को बताते हैं कि वो और उसके dad एक experiment पर साथ में काम कर रहे थे पर उनके experiment में एक algorithm missing था जिसकी वज़े से वो experiment कभी भी successful नहीं हो पाया लेकिन अगर हम वहाँ successful हो जाते तो किसी भी इनसान के कटे हुए body part को दुबारा उगाया जा सकता था यह सब सुनकर Peter वो missing algorithm डॉक्टर कल्ट को दे देता है जो कि उसे अपने dad के file से मिला था इधर college में flash एक बार फिर से Peter को तंग करता है जिसमें Peter इस बार flash को basketball के match का challenge देता है और साथ ही उसे basketball में बुरी तरह हरा कर goal करता है जिससे की basketball hoop ही तूट जाता है इस incident के बाद principal uncle Ben को college बुलाता है uncle Ben को यहाँ आना पड़ता है जिसकी वज़े से उनकी job पर उन्हें अब ज़्यादा समय विताना पड़ेगा इसलिए वो Peter को आन्ट में को वापस लाने के लिए कहते हैं Peter हामी भर देता है लेकिन इस बात को पूरा भूल कर Peter अपनी new powers को टेस्ट करने में लग जाता है और डॉक्टर कल्ट के साथ उनके experiment में भी हिस्सा लेता है जिससे वो लोग rats पर अपना algorithm experiment कर रहे थे लेकिन ये समय वो आन्ट में के बारे में पूरा ही भूल गया और जब वो घर आता है तो अंकल बेन उसे बहुर डाट लगाते हैं और अंकल बेन से बहस होनी की वज़े से Peter गुस्से में घर छोर कर निकल जाता है थोरी दिर बाद अंकल बेन भी उसके पीछे उसे ढूनने निकल जाते हैं Peter एक store में milk का एक box खरीदता है लेकिन उसके पास पूरी पैसे नहीं थे और वो store owner उसे कम पैसों में milk देने से मना कर देता है तब ही वहाँ एक चोर आता है जो कि उस store के पूरे पैसे ही चुरा लेता है और साथ ही Peter को milk का डबा भी दे देता है लेकिन Peter यहाँ उस चोर को नहीं पकड़वाता और ना ही उस shop owner की मदद करता है फिर वही चोर जाकर अंकल बेन से टकराता है जहां उसकी गन उसके pocket से गिर जाती है अंकल बेन उसे रोकने की कोशिश करते हैं और हाथा पाई में वह चोर गोली चला देता है और अंकल बेन वहीं मारे जाते हैं पीटर भी वहाँ पहुच गया था और वह बहुत दुखी होता है फिर पुलिस उनके घर पर आती है जहां पीटर को चोर का स्किच देखने के लिए मिलता है जिसके बाद वह पूरी सिटी में उस चोर को ढूनने लग जाता है उस चोर को ढूनने की चकर में वह एक दूसरे गैंग से भिड़ जाता है और एक गैंग उसके पीछे पड़ जाती है जहां से भागते वक्त वो एक स्टेडियम में गर जाता है जहां वो एक मास्क का पोस्टर देखता है और यहां से उसे अपने लिए एक सूट डिजाइन करने का आईडिया आता है जहां पीटर अब अपने लिए एक सूट डिजाइन करता है और साथ ही वेब शूटर्स भी बनाता है और अब वो अपने इस नए सूट में पूरे सिटी के चोर बदमाशों से लड़ता रहता है और क्योंकि अब वो हमेशा फाइट में रहता है तो इसे काफी चोट भी आई रहती है जिसके लिए आंड में भी सोचती है कि उसे हमेशा चोट क्यों लगी रहती है इधर और स्कॉर्प कमपनी में वो एक्सपरिमेंट रैट्स पर किया गया था सो वो सक्सेस्फुल हो जाता है रचित डॉक्टर कल्ट को बोलता है कि जल्दी से एक्सपरिमेंट इंसानों पर भी शुरू कर दो डॉक्टर कल्ट यहां मना करते हैं क्योंकि यह काफी जल्दी हो रहा था और हमें अभी इंसानों पर ये नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे इंसानों की मौत भी हो सकती है इससे रचित गुच्सा होता है और उसे जौब से निकालने के बाद वो फॉर्मूला वहां से लेकर चला जाता है ताकि और लोगों पर ट्राई कर सके ये सब देखकर डॉक्टर कल्ट वो सीरम खुद पर ही ट्राई करने लग जाते है क्योंकि उनका भी एक हाथ कट चुका था इसके बाद वो सो जाते हैं इधर पीटर गुएन स्टेशी के घर डिनर पड़ाता है जहां पीटर और गुएन के डाईड की थोड़ी बहस हो जाती है क्योंकि गुएन के डाईड स्पाइडर मैन के अगेंस्ट तबी वहाँ news आता है कि City के bridge पर कोई हमला हुआ है जिसके लिए Gwen के डायड उधर चले जाते हैं Gwen और पीटर जब बाते करने के लिए च्छत पर जाते हैं तो पीटर Gwen को बता देता है कि वह ही ये spider-man है अब हमें पता चलता है कि उस ब्रिज पर जो हमला हुआ है वो डॉक्टर कल्ट की वज़े से हुआ है क्योंकि जब वो सीरम लगाने के बाद सोकर उठे थे तो उनका कटा हुआ हाथ पूरा वापस आ गया था और साथ ही उनके बॉड़ी धीरे धीरे एक लिजर्ड में बदल ने के बाद वो ब्रिज पर तबाही मचाने लग गये थे और साथ ही इन लोगों पर हमला भी करने लगे थे तभी वहाँ पीटर कल्ट क से मिलने जाता है वह वो देखता है कि जिस चूहे पर उन लोगों ने experiment किया था वो एक lizard में बदल गया है और दूसरे चूहे को मार कर खा रहा है यहां पीटर समझ जाता है कि डॉक्टर कल्ट ही वो lizard थे जो कल रात bridge पर तबाही मचा रहे थे पीटर ग्वेन के डायड जो कि पुलिस में थे उन्हें ये सब बाते बताने की कोशिश करता है पर ग्वेन के डायड उसकी बात का भरोसा नहीं करते क्योंकि ऐसे भी सहर में किसी ने lizard को नहीं देखा था सबूत दिखाने के लिए पीटर फैसला करता है कि वो lizard की photos लेकर आएगा जिसके लिए वो गटर में जाकर camera लगा देता है तभी वहाँ lizard आ जाता है और उन दोनों के बिच fight होने लगती है लेकिन lizard पीटर से काफी जादा ताकतवर है और उस पर बहुत भारी भी पढ़ रहा था इसलिए पीटर कैसे भी अपनी जान बचाकर वहाँ से निकलता है लेकिन उसका camera वहीं पर गिर जाता है और lizard उस camera पर पीटर पारकर का नाम लिखा हुआ देख लेता है जिससे वो समझ जाता है कि पीटर पारकर ही spider man है फिर lizard पीटर के college पहुचता है और वहाँ पीटर को ढूणने लगता है पीटर तुरंत ही spider man के कपड़ों में वहाँ बहुत जाता है जहां दोनों के बीच काफी fight होती है और पुलिस भी वहाँ दोनों को पकड़ने आ रही थी यहां lizard यानि डॉक्टर कल्ट का plan था कि वह ओसकॉर्प के tower से एक cloud बनाएंगे जिससे उस cloud के अंदर जो भी आएगा वो इनसान से lizard बन जाएगा यह पता चलने पर spider man और ओसकॉर्प tower की तरफ जाने लगता है जहां police बीच में उसका रास्ता रोक लेती है और spider man और police की fight होने लगती है fight के बीच में captain Stacy के सामने spider man की असलियत आ जाती है जिसमें उन्हें पता चल जाता है कि Peter ही यह spider man है फिर Peter यहां captain को convince करता है कि Gwen की जान खत्रे में है क्योंकि lizard पूरी city को ही lizard बनाने वाला है और Gwen भी ओसकॉर्प tower में ही है इस पर captain उसे वहाँ से जाने देते हैं लेकिन वो जैसे ही जा रहा था एक police उसके पैर पर गोली मार देती है जिससे spider man घायल हो जाता है और अब उस उची tower पर पहुँचना बिल्कुल ही नमुम्किन लग रहा था अब यहां उस बच्चे के dad जिसके जान spider man ने बचाई थी उसकी help करते हैं अपने साथियों की मदद से वो सभी cranes को city में सीधे सीधे लगा देते हैं जिससे spider man अब उन सब के सहारे आराम और सकॉप टावर तक पहुँच जाता है लिजर्ड भी वहीं पर था जहां अब दोनों की बीच fight होने लगती है और इधर Gwen captain को antidote लाकर देती है जैसा कि उसे Peter ने कहा था क्योंकि अगर वो antidote machine में लगा देगा तो कोई भी lizard में नहीं बदलेगा और साथ ही doctor cult भी ठीक हो जाएंगे तभी वहाँ captain antidote लाकर देते हैं और spider man को machine में लगाने के लिए बोलते हैं spider man tower की तरह बढ़ता है लेकिन lizard तुरंती captain को घायल करके spider man को रोकने आता है बड़ी मुश्किल से Peter उस antidote को machine में डाल देता है और antidote का cloud बनता है जिससे doctor cult भी वापस इंसान बन जाते हैं Peter captain से मिलने जाता है जहां अब वो अपनी आखरी साथ से ले रहे थे और वो यहां Peter को Gwen से दूर रहने के लिए बोलते हैं ताकि वो safe रहे और वो मारे जाते हैं इधर doctor cult को police पकड़ कर ले जाती है अब कुछ दिन बात captain Stacy का funeral होता है जिससे Peter छिपकर attend करता है क्योंकि captain ने उसे Gwen से दूर रहने के लिए कहा था एक दिन Gwen Peter के घर आती है और उसे पूछती है कि वो उसे क्यों ignore कर रहा है क्या उसके dad ने उससे दूर रहने के लिए कहा है पीटर इस बात का कोई जबाब नहीं देता एक दिन जब Peter और Gwen college में मिलते हैं तो Peter Gwen को बोलता है कि वो वादे सबसे अच्छे होते हैं जिन्हें तोड़ा जा सके Gwen यहां मुस्कुरा देती है अब हम एक post credit scene देखते हैं कि डॉक्टर कल्ट अब जेल में है और उनसे कोई मिलने आया है और बोलता है कि क्या Peter को इसके डैट के सच के बारे में पता है तो डॉक्टर कल्ट बोलते हैं नहीं और मूवी यहीं खतम हो जाती है